हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 6 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कितनी बैंकों को आरबीआई द्वारा डी सिप्स की पोजीशन में शामिल किया गया है? डी सिप्स मतलब क्या होता है? डोमेस्टिकली सिस्टमेटिक इंपॉर्टेंट बैंक। तो डी सिप्स बन गई हैं तीन। देखिए, जब से ये डी सिप्स जारी हुआ है तो स्टार्टिंग में दो बैंक थी, बाद में 2017 से तीन बैंक हैं डी सिप्स। देख लेते हैं, आरबीआई द्वारा हाल ही में तीन बैंकों को डी सिप्स के तौर पर शामिल किया गया है, यानी डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक। ये तीन बैंक कौन सी हैं? एसबीआई, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक। जो ये तीन बैंक हैं ये लगातार 2017 से डी सिप्स की कैटेगरी में है। डी सिप्स मतलब क्या होता है? डी सिप्स में वो इंस्टीट्यूशंस या फिर बैंक होती हैं जिनके फेल हो जाने पर देश की इकोनॉमी पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। तो डी सिप्स फ्रेमवर्क 2015 में जारी किया गया था, तब से हर वर्ष आपको डी सिप्स की रैंकिंग जारी करनी होती है। तो आरबीआई बैंकों के लिए डोमेस्टिक सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स की लिस्ट जारी करता है। अगर आपसे यही पूछ लिया जाए कि इंश्योरेंस सेक्टर के लिए, तो वो I R D A I जारी करता है, जिसने कुछ दिन पहले ही जारी की थी, और उसने कहा था एल आई सी, जी आई सी और न्यू इंडिया इंश्योरेंस। ये डी एस आई आई है, याद रखिएगा। तो जैसे डी एस आई आई है वैसे ही डी सिप्स है, ये याद रखिएगा बस। आरबीआई, आरबीआई आजकल बहुत काम कर रहा है, ऑफलाइन पेमेंट फ्रेमवर्क जारी किया है, जिसमें क्या होगा, दो सौ रुपये तक आप ऑफलाइन मोड में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस अवार्ड, इसकी शुरुआत किस वर्ष से की गई थी? रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस अवार्ड, इसकी शुरुआत की गई थी 2006 से। जर्नलिज्म की फील्ड में दिया जाता है, किसमें? जर्नलिज्म की फील्ड में दिया जाता है। द हिंदू, ये तो आप जानते ही होंगे, द हिंदू द्वारा दिया जाता है। चर्चा में क्यों है? मैंने दो दिन पहले ही आपको पढ़ाया था, शिव सहाय सिंह को रामनाथ गोयनका अवार्ड मिला है अनकवरिंग इंडिया इनविजिबल कैटेगरी में। कौन सी कैटेगरी में? अनकवरिंग इंडिया इनविजिबल कैटेगरी में शिव सहाय सिंह को क्या मिला है? रामनाथ गोयनका अवार्ड। अब एक और कैटेगरी है photo journalism. Ramnath Goenka award photo journalism की कैटेगरी में मिला है जीशान ए लतीफ़ को। किसको? जीशान ए लतीफ़। ये देख लीजिए आप, ये है जीशान ए लतीफ़। जीशान ए लतीफ़, इनको फोटो जर्नलिज्म की कैटेगरी में रामनाथ गोयनका अवार्ड मिला है। तो फोटो जर्नलिज्म की कैटेगरी में किसको? जीशान ए लतीफ़ को। और शिव सहाय सिंह को किसको? इंडिया इनविजिबल कैटेगरी में। तो इतना याद रखिएगा, इंडिया इनविजिबल कैटेगरी में शिव सहाय सिंह और फोटो जर्नलिज्म की कैटेगरी में जीशान ए लतीफ़ रामनाथ गोयनका अवार्ड। इनको एनआरसी की फोटोग्राफी करने के लिए मिला है। तो एनआरसी आपको पता ही है, national register of citizen, NRC विवाद हुआ था उसके लिए। रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस अवार्ड जर्नलिज्म की फील्ड में आता है, 2006 से इसकी शुरुआत हुई थी द हिंदू द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेज टू के तहत सबसे ज़्यादा ओपन डिफिकेशन फ्री विलेजेस वाला इंडियन स्टेट कौन बन गया है? यानी open defecation free plus villages सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? तेलंगाना में। ये देख लीजिए, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेज टू प्रोग्राम जो है लॉन्च किया गया था इकतीस दिसंबर 2020 तक। सबसे ज़्यादा ओटीएफ प्लस विलेजेस कहाँ है? तेलंगाना में। सबसे ज़्यादा ओपन डिफिकेशन फ्री विलेज कहाँ है? तेलंगाना में। तो स्वच्छ भारत मिशन फेज टू याद रखिएगा, तेलंगाना के बाद तमिलनाडु आता है, फिर कर्नाटका आता है, बस इतना ही याद रखिए। तेलंगाना में हाल ही में एट्टी फर्स्ट नुमाइश को सस्पेंड कर दिया गया कोविड के कारण, जो कि हैदराबाद में हो रही थी। तो तेलंगाना ने ओडीएफ प्लस विलेजेस में टॉप किया है स्वच्छ भारत मिशन फेज टू के तहत। स्वच्छ भारत मिशन फेज टू की बात करें, 2020-21 से 2024-25 तक रन किया जाएगा। एक लाख चालीस हज़ार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपए दिए गए हैं स्वच्छ भारत मिशन के लिए। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण दो अक्टूबर 2014 को लॉन्च किया गया था। पर्पस क्या था? अगले पाँच वर्षों में, पाँच वर्षों में इंडिया को ओपन डिफिकेशन फ्री बनाना, जो कि लगभग अचीव हो गया है और तेलंगाना टॉप पे है open defecation free plus villages की कैटेगरी में। ये ओडीएफ प्लस क्या होता है? ओडीएफ प्लस ये होता है कि खुले में आपको कोई शौच करता हुआ व्यक्ति ना मिले और जो मैनेजमेंट है इसका, सीवेज का या सेप्टेज का, उसका ढंग से हो। चलिए देख लेते हैं किस बैंक ने डिसाइड किया है कि वो I M P S, immediate payment service, I M P S जो लिमिट है उसको दो लाख से बढ़ाकर पाँच लाख कर देगा। तो हाल ही में एस बी आई ने कहा है कि I am P S के तहत जो दो लाख की लिमिट है उसको बढ़ाकर वो पाँच लाख कर देगा। I am P S इसके तहत इंस्टेंटली आप मनी भेज सकते हैं किसी भी बैंक अकाउंट में। तो डिजिटल बैंकिंग को अडॉप्ट करने के लिए वो कस्टमर को इनकरेज कर सकें, इसलिए जो I M P S online transaction limit है इसको दो लाख से बढ़ाकर पाँच लाख कर दिया जाएगा R B I, sorry S B I द्वारा। तो योनो बैंक, योनो जो एप्लीकेशन है, you only need one, YONO का फुल फॉर्म है। इसके तहत अगर आप I M P S transaction कर रहे हैं तो पाँच लाख तक का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। I am P S की बात करें, इमीडिएट पेमेंट सर्विस दो हज़ार दस में लॉन्च की गई थी। एस बी आई की बात करते हैं, देखिए दो हज़ार इक्कीस में तीन प्रेसिडेंसीज की बैंक को, यानी कि कलकत्ता, मद्रास, मुंबई की बैंक को मिलाकर उन्नीस सौ इक्कीस में क्या बनाया गया? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया उन्नीस सौ पचपन बन गई S B I, state bank of India. इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, चेयरमैन है दिनेश कुमार खरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट एलपीजी कवरेज वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो भारत का पहला राज्य बन गया है हिमाचल प्रदेश। कौन? हिमाचल प्रदेश, जहां पर हंड्रेड परसेंट एलपीजी कवरेज है। ये देख लीजिए आप, हिमाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है जहां पर 100% एलपीजी कवरेज है। देखिए, प्रधानमंत्री उज्ज्वला स्कीम तो लॉन्च ही की गई थी, लेकिन हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने 2018 में गृहिणी सुविधा योजना लॉन्च किया। क्या? गृहिणी सुविधा योजना, ये हिमाचल गवर्नमेंट की स्कीम है। इसके तहत एलपीजी कनेक्शन दिए जाते हैं राज्य में। तो हिमाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है जहां पर 100% एलपीजी कनेक्शन है। हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ आप मैप में देख लीजिए, ये है हिमाचल प्रदेश। जयराम ठाकुर यहाँ का क्या है? चीफ मिनिस्टर। और रामनाथ अर्लेकर कौन है यहाँ के? गवर्नर है। रामनाथ अर्लेकर ही है, सॉरी राजेंद्र अर्लेकर है। राजेंद्र अर्लेकर हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं। देखिए, Pin valley national park Himachal Pradesh में आता है, फ्लावर वैली कहाँ आता है? उत्तराखंड में आता है, और साइलेंट वैली आता है केरल, केरल में। ये तीनों वैली नेशनल पार्क हैं, इसलिए आप कंफ्यूज हो सकते हैं। वापस आते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना पर। 2016 में लॉन्च की गई। एलपीजी जो गैस सिलेंडर है वो दिए जाते हैं। बीपीएल फैमिली में जो महिला होती है उसको ये कनेक्शन दिया जाता है। उज्ज्वला 1.0 की बात करें तो 5 करोड़ महिलाओं को कनेक्शन देने थे, जो कि 8 करोड़ तक पहुंच गए हैं। टेंशन मत लीजिए आप, बहुत बेहतरीन चल रही है Ujjwala scheme. Losar festival, Losar festival हाल ही में किस स्टेट या फिर यूटी में सेलिब्रेट किया गया है? तो लोसार फेस्टिवल मनाया गया है लद्दाख में। हर बार न्यू ईयर के मौके पर लोसार फेस्टिवल मनाया जाता है, कहाँ पे? लद्दाख में। देखिए, लद्दाख की जो तिब्बतन बुद्धिज्म है या बुद्धिज्म कम्युनिटी है वो लद्दाख में लोसार फेस्टिवल मनाती है। तो हर वर्ष इस रीजन में मनाया जाता है। 15 दिनों तक लोसार फेस्टिवल चलता है। याद रखिएगा, लोसार का मतलब क्या होता है? New year. ये किसकी याद में मनाया जाता है लोसार फेस्टिवल? तो एक बौद्ध भिक्षु थे जिनका नाम था जे सोंखफा, जे सोंखफा, इनकी याद में आपका लोसार फेस्टिवल मनाया जाता है। इसके अलावा लद्दाख का एक और फेस्टिवल बहुत फेमस है, हेमिस फेस्टिवल, ये याद रखिएगा। लद्दाख यूनियन टेरिटरी बना था 31 अक्टूबर 2019 को। वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? आर के माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस पेमेंट बैंक को आरबीआई द्वारा शेड्यूल बैंक का दर्जा दिया गया है? तो देखिए, क्वेश्चन कभी भी ये नहीं बनेगा क्योंकि फर्स्ट पेमेंट बैंक थी पेटीएम। पेटीएम जो है फर्स्ट पेमेंट बैंक थी जिसको आरबीआई द्वारा शेड्यूल बैंक का दर्जा मिला था। अब एयरटेल बैंक हो गई है सेकंड, तो एयरटेल पेमेंट बैंक को हाल ही में शेड्यूल बैंक का दर्जा मिला है। जब भी किसी बैंक को शेड्यूल बैंक का दर्जा मिलता है तो आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में लिस्ट हो जाती है। एयरटेल पेमेंट बैंक दूसरी पेमेंट बैंक है, यानी सेकंड पेमेंट बैंक है जिसको यह दर्जा मिला है। इससे पहले पेटीएम पेमेंट बैंक को मिल चुका है। हालांकि अगर बात की जाए तो इंडिया में पहली पेमेंट बैंक कौन सी थी? एयरटेल। 2017 में इसने ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया था। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और सीईओ कौन है इसके? नुब्रत विश्वास। ये हो गया आपका Airtel payment bank. Payment bank की सिफारिश किसकी कमेटी पे हुई थी? उर्जित पटेल कमेटी, आपको याद ही होगा, 2014 में बनी थी। इसने कहा था पेमेंट बैंक बनने चाहिए।
आरबीआई द्वारा फिनो पेमेंट बैंक को इंटरनेशनल रेमिटेंस बिजनेस के लिए अप्रूवल मिल गया है, ये हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट वुमेन ऑफ कलर यानी कि वाइट वुमेन्स के अलावा first women of colour to complete solo unsupported trek of south pole, यानी दक्षिणी ध्रुव पर जाने वाली बिना किसी सपोर्ट की पहली कलर वुमेन कौन है? तो हरप्रीत चंदी, मेरे ख्याल से यही है, हरप्रीत चंदी जी देख लेते हैं। हाँ, कैप्टन हरप्रीत चंदी, इन्होंने हिस्ट्री बना दी है, फर्स्ट वुमेन ऑफ कलर हो गई हैं जिन्होंने अकेले यात्रा की है दक्षिण पोल पर बिना किसी सपोर्ट के। तो चंदी सात, सात सौ माइल यानी ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर चल के वहाँ पर पहुँची हैं और minus fifty degree Celsius temperature है, याद रखिएगा। हवाएं कितनी तेज चलती हैं? सिक्सटी माइल पर आवर, यानी one point six into sixty कर दीजिए आप तो नाइन्टी सिक्स किलोमीटर के हिसाब से हवाएं चलती हैं साउथ पोल पे। कौन पहुँच गया है? कैप्टन हरप्रीत चंदी। ये फर्स्ट वुमेन ऑफ कलर हैं जो पहुँची हैं। हालांकि ये इंडियन ओरिजिन है और ब्रिटिश सिख आर्मी ऑफिसर हैं हरप्रीत चंदी। आर्किट जब भी अंटार्कटिका का नाम आए तो इंडिया के प्रोग्राम याद रखिएगा। उन्नीस सौ इक्यासी में इंडिया ने अंटार्कटिका के लिए प्रोग्राम लॉन्च किया। वर्तमान में इंडिया के तीन परमानेंट रिसर्च सेंटर हैं, दक्षिण गंगोत्री जो कि सबसे पहले बना था उन्नीस सौ तिरासी में, फिर मैत्री बना उन्नीस सौ अट्ठासी में और भारती लेटेस्ट है दो हज़ार बारह का। हालांकि मैत्री और भारती जो है अभी भी ऑपरेशनल है, दक्षिण गंगोत्री बंद हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बराक रिवर किस उत्तर पूर्वी राज्य यानी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से बहती है? बराक रिवर ये बहती है आपकी मणिपुर से, मणिपुर से बहती है। उसके बाद त्रिपुरा से होते हुए पता नहीं कहाँ कहाँ फिर बंगाल वगैरह में चली जाती है। तो ये निकलती मणिपुर से है, इसीलिए शायद ये क्वेश्चन बना मेरा। देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी ने तेरह प्रोजेक्ट इनका इनॉग्रेशन किया है मणिपुर में। ये जो तेरह प्रोजेक्ट इनकी कॉस्ट कितनी है? अट्ठारह सौ पचास करोड़ के आसपास, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने दो सौ अस्सी करोड़ का वाटर ट्रांसमिशन सिस्टम जो है लॉन्च किया है, Thoubal multipurpose project. Thoubal multipurpose project कहाँ है? मणिपुर में, याद रखिएगा। उसके अलावा बराक रिवर पर स्टील ब्रिज, इसका भी इनॉग्रेशन किया है। तो मणिपुर से निकलती है आपकी बराक रिवर, ठीक है। गारो खासी जयंतिया के बाद जो पहाड़ियाँ हैं आपका ईस्टर्न हिमालय, वहाँ से बराक रिवर निकलती है। मणिपुर जब भी आए मैप में तो देख लीजिएगा, ये पहली बात तो ये लोकेशन देख लीजिए, ये है मणिपुर। वर्ल्ड का एकमात्र यानी विश्व का एकमात्र तैरता हुआ national park Keibul Lamjao national park कहाँ है? मणिपुर में है। कौन सी लेक में है? लोकटक लेक। लोकटक लेक जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, ये भी याद रखिएगा। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह, गवर्नर है ला गणेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिलन। मिलन एक नेवल एक्सरसाइज है, इसकी शुरुआत किस वर्ष की थी? मिलन नेवल एक्सरसाइज इसकी शुरुआत की गई थी नाइनटीन नाइंटी टू के आसपास।
इंडिया ने 46 देशों को इनवाइट किया है कि वो 2022 में होने वाली मिलन एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करें। 2022 में मिलन एक्सरसाइज कहाँ होने जा रही है? विशाखापट्टनम में। आपको याद रखना है, इंडिया ने 46 कंट्रीज को इनवाइट किया है कि 2022 की मिलन एक्सरसाइज में वो पार्टिसिपेट करें। मिलन एक्सरसाइज 1995 में स्टार्ट हुई थी, सॉरी 1992 में नहीं, 1995 में स्टार्ट हुई थी मिलन एक्सरसाइज। तब सिर्फ दो ही कंट्री भाग लेती थी, यूएस की नेवी और इंडिया की नेवी, ठीक है, यूएस नेवी और इंडिया की नेवी। बाद में जापान ने इसको ज्वाइन कर लिया 2015 में। और लास्ट ईयर, लास्ट टाइम जब ये हुई थी मिलन एक्सरसाइज, तो इसमें आपके ऑस्ट्रेलिया की नेवी ने भी पार्टिसिपेट किया था। अगर इंडिया में बात करें तो लास्ट टाइम ये अंडमान निकोबार कमांड में कंडक्ट की गई थी 2018 में, और 2022 में फिर से होनी है मिलन एक्सरसाइज। 46 देशों को इन्वाइट किया गया है, नेवल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेशनल आयुष मिशन, इसकी शुरुआत कब की गई? तो ये देख लीजिए, नेशनल आयुष मिशन 2014 में इसकी शुरुआत की गई थी। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, 2026 तक चलेगी national Ayush mission. National Ayush mission के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 4603 करोड़ दिए हैं, जिसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट का शेयर है 3000 करोड़। ये वैल्यू याद रखिए। अब चर्चा में क्यों है नेशनल आयुष मिशन? क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष द्वारा नेशनल आयुष मिशन के तहत जो आयुष भवन है नई दिल्ली में, वहां पर आयुष आहार की शुरुआत की गई है कैंटीन में। इस आयुष आहार में क्या होगा? बहुत बेहतरीन शाकाहारी व्यंजन मिलेगा। तो आयुष आहार की शुरुआत की गई नई दिल्ली की आयुष कैंटीन में। आयुष मिनिस्ट्री ने नेशनल आयुष मिशन के तहत इसको लॉन्च किया है। तो नेशनल आयुष मिशन 2014 में लॉन्च हुआ, 4603 करोड़ रुपए, जिसमें सेंट्रल कितना है? 3000 करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिरकॉन एक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, किसने टेस्ट की है? तो जिरकॉन को टेस्ट किया गया है रशिया द्वारा, रूस द्वारा जिरकॉन मिसाइल को टेस्ट किया गया है। देखिए हाइपरसोनिक, सुपरसोनिक, सबसोनिक। सोनिक किसको कहते हैं? इसकी स्पीड आपको पता ही है, equal to one Mach, equal to speed of sound, आपको पता ही है, one Mach equal to speed of sound. Subsonic क्या हो जाएगा? जिसकी स्पीड एक मैक से कम होगी। सुपरसोनिक क्या हो जाएगा? एक मैक से लेके पांच मैक के बीच में जिसकी स्पीड होगी वो सुपरसोनिक। और पांच मैक यानी ध्वनि की आवाज से पांच गुने से ज्यादा अगर आवाज हो तो हो जाएगी हाइपरसोनिक। तो जिरकॉन एक हाइपरसोनिक मिसाइल है, यानी ध्वनि की रफ्तार यानी 332 मीटर पर सेकंड से पांच गुने ज़्यादा तेज से ये चलती है आपकी जिरकॉन मिसाइल। रशिया ने सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है दस नई जिरकॉन मिसाइल को, जो कि हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल क्या होती है? जो सरफेस के पास चलती है, और बैलिस्टिक मिसाइल ऐसे चलती है। तो जिरकॉन किसकी है? जिरकॉन है रशिया की मिसाइल। बहुत खतरनाक टेक्नोलॉजी है भैया, ये देख लीजिए आप। स्पीड से ये जो आपकी साउंड की स्पीड है उससे नौ गुना तेज है, यानी इसकी स्पीड स्पीड है नाइन मैक, ये याद रखिएगा। एक घंटे में एक हज़ार किलोमीटर पहुंच सकती, बहुत खतरनाक हो गई, 620 माइल। जिरकॉन मिसाइल एवंगार्ड सिस्टम का पार्ट है। रशिया की हाइपरसोनिक आर्सेनल यानी युद्ध का पार्ट है। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। हाल ही में रशिया द्वारा अंगारा ए फाइव रॉकेट का सक्सेसफुली टेस्ट किया गया था। रशिया की बात करें तो मॉस्को इसकी कैपिटल है, करेंसी है रूबल, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, 2036 तक बनेंगे। वर्ल्ड की डीपेस्ट लेक बैकॉल लेक कहाँ है? रशिया में है। और याद रखिएगा ड्यूमा यहाँ की संसद का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिप्टो वायर, इन्होंने इंडिया का पहला क्रिप्टो इंडेक्स लॉन्च किया है आई सी फिफ्टीन, आई सी फिफ्टीन। ये इंडिया का पहला क्रिप्टो एक्सचेंज है। इसका बेस प्राइस क्या होगा, बेस वैल्यू क्या होगी? तो आई सी फिफ्टीन ये इंडिया का पहला क्रिप्टो एक्सचेंज है। इसकी बेस वैल्यू होगी टेन थाउजेंड। कितनी होगी? Ten thousand. Crypto wire, इन्होंने देश का पहला क्रिप्टो इंडेक्स लॉन्च किया है आई सी फिफ्टीन। इसकी बेस वैल्यू होगी कितनी? Ten thousand. देखिए क्रिप्टो क्या करेगा, विश्व की जो टॉप फिफ्टीन ग्लोबल डिजिटल करेंसीज हैं उनका लिक्विडेशन करके वैल्यू आपको प्रोवाइड करेगा। जैसे बिटकॉइन हुआ, ये सारी आपकी क्रिप्टो करेंसीज हैं, इनका लिक्विडेशन करके आपको एक इक्वल वैल्यू देगा, मतलब कि आपको एक एवरेज वैल्यू देगा, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और इससे आपको लॉस नहीं होगा। बिटकॉइन के जितना प्राइस बढ़ेगा आपको फायदा ही होगा। एक तरह का एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है। तो क्रिप्टो वायर इंडेक्स जो है गवर्नमेंट कमेटी द्वारा हाल ही में मॉनिटर किया गया है और देखते हैं आगे क्या होता है। हालांकि क्रिप्टो वायर का जो इंडेक्स है आई सी फिफ्टीन, दस हज़ार इसका बेस प्राइस होगा और एक अप्रैल दो हज़ार अठारह इसका आधार वर्ष होगा। क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन आपको पता ही है, ब्लॉक में ट्रांजेक्शन होता है, काफ़ी सिक्योर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉमन सर्विस सेंटर शुरुआत कब हुई थी? दो हज़ार नौ में कॉमन सर्विस सेंटर सी एस सी की शुरुआत हुई थी, जहाँ पे आप आधार कार्ड, पैन कार्ड, आय प्रमाण पत्र सब कुछ बनवा लेते हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ टेलीकम्युनिकेशन कम्युनिकेशन के तहत आता है आपका C S C. Common service centre, इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के साथ क्या किया है? कोलैबोरेशन किया है। क्या करेंगे? फर्स्ट एवर कल्चरल सर्वे करेंगे इंडिया के विलेजेस में मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा। तो कल्चरल सर्वे होगा इंडिया के विलेजेस में मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा। ये सर्वे है, इसका नाम क्या होगा? मेरा गांव मेरी धरोहर। ये सर्वे कौन कर रहा है? Common service centre along with ministry of culture, याद रखिएगा। कॉमन सर्विस सेंटर की बात करें तो सेवेंथ जो इकोनॉमिक सेंसस हुए थे हाल ही में, उसमें कॉमन सर्विस सेंटर का बहुत बड़ा रोल है। इसीलिए मेरा गांव मेरी धरोहर कैंपेन लॉन्च करने जा रहा है। कॉमन सर्विस सेंटर दो हज़ार नौ में शुरुआत हुई। चेयरमैन है अजय प्रकाश और सीईओ कौन है? संजय कुमार राकेश। और याद रखिए ministry of telecommunication. Last question है आज का, एस एच शर्मा हाल ही में निधन हो गया, क्या थे? तो ये नेवी ऑफिसर थे एस एच शर्मा, बहुत फेमस पर्सनालिटी है, देख लीजिए। ये हैं आपके एस एच शर्मा, जो नाइनटीन सेवेंटी वन का इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था नाइनटीन सेवेंटी वन, इसमें ईस्टर्न फ्लीट के फ्लैग ऑफिसर कमांडिंग थे। क्या नाम था? Vice admiral S H Sharma. Retire हुए थे, सौ की एज पे इनकी डेथ हुई है। नाम क्या है? एस एच शर्मा, आपको याद रखना है। तो ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, इजीली आपने जवाब दे भी देंगे। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तो टेक केयर, गुड बाय एंड जय।